नमस्कार बच्चों, मैं Akhilesh Pratap Singh। आज मैं आप लोगों को उत्तर प्रदेश बोर्ड कक्षा आठ विषय विज्ञान में पाठ छः पढ़ाऊंगा। शुरू करते हैं पाठ छः, जिसका नाम है कोशिका से अंग तंत्र तक। इस पाठ में हमको क्या-क्या पढ़ना है वो देख लेते हैं। कोशिका की संरचना एवं कार्य, पादप एवं जंतु कोशिका में अंतर, ऊतक का सामान्य परिचय, तंत्रिका तंत्र तथा अंतःस्रावी ग्रंथियों का परिचय, पौधों में समन्वयन हार्मोन्स। ये सारी चीज़ें हमको इस पाठ में पढ़नी है। तो शुरू करते हैं इस पाठ को। देखिए, आपने मकान बनते हुए देखा होगा, यह ईंटों से मिलकर बनता है। बहुत सारी ईंटों को जोड़कर दीवारें खड़ी की जाती हैं और दीवारों से मिलकर कमरा बनता है, कमरों से मिलकर मकान बनता है। ठीक इसी प्रकार हमारा शरीर बना है। शरीर विभिन्न अंग तंत्रों जैसे पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, कंकाल तंत्र आदि से मिलकर बना है। ये तंत्र अंगों से मिलकर बनते हैं, जैसे आमाशय, छोटी आंत, नाक, कान, फेफड़े, हृदय आदि। अंग पुनः छोटी-छोटी रचनाओं से मिलकर बने हैं, जिन्हें ऊतक कहा जाता है। ऊतक या इन्हीं को हम टिश्यू भी कहते हैं। ऊतक सबसे छोटी रचना कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। अब देखिए, जैसे अभी यहाँ बताया गया कि जो हमारा घर बनता है, ये घर को हम मान लेते हैं कि ये हमारा मानव शरीर है, यानी घर पूरा हमारा एक मानव शरीर है। हम तुलना कर रहे हैं एक तरह से। तो अब ये बनता कैसे है? घर बनता है ईंटों से। एक एक ईंट को जोड़ते हैं हम, तभी जाके घर बनता है। तो वो जो ईंट है उसको हम यहाँ कह सकते हैं कि वो कोशिका है, यानी मानव शरीर में जो कोशिका होती है वो काम घर में, जो घर बनाने में ईंट करती है, जो काम कोशिका मानव शरीर में करती है। फिर कई सारे ईंट जब जोड़ दिए जाते हैं तब एक दीवार बन जाती है। तो वो जो दीवार बनती है उसकी तुलना हम मानव शरीर में ऊतक से करते हैं, यानी वो टिश्यू की तरह कार्य करता है। फिर क्या होता है, फिर जब चारों तरफ से दीवार बन जाती है तो फिर क्या बनता है, कई सारे कई सारे दीवार हो गए, ठीक, यानी कई सारे ऊतक हो गए। एक कमरा बनाने में कम से कम चार दीवार की ज़रूरत पड़ती है, तो चार ऊतक हो गए। वो सारे ऊतक मिलके क्या बना दिए, अंग बना दिए, या अंग को हम ऑर्गन भी इंग्लिश में कहते हैं।
तो इसी प्रकार हमारे शरीर में वो हो गया, हाथ हो गया, ठीक, ये क्या हो गए, हमारे शरीर का एक अंग हो गया। इसी प्रकार जब कई सारे अंग मिल जाते हैं तो वो अंग तंत्र बन जाता है, ठीक। तो इस तरह हम एक घर की तुलना अपने शरीर से कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है जो मानव शरीर है, हमारा जो शरीर है उसमें सबसे पहले कोशिका आती है, यानी सबसे छोटी इकाई निर्माण की कोशिका हो गई मानव शरीर की। कोशिका के बाद क्या आता है, कई सारी कोशिकाएं जब आपस में मिलती हैं तो बनता है क्या, उत्तक। उत्तक, देखिए कोशिका को हम सेल भी कहते हैं, ठीक, उत्तक को हम टिश्यू भी कहते हैं। अब उत्तक, कई सारे उत्तक मिलके क्या बनाते हैं, अंग बनाते हैं। अंग को हम ऑर्गन कहते हैं, ठीक। अब कई सारे अंग जब आपस में मिलते हैं तो क्या बनाते हैं, अंग तंत्र बनाते हैं, यानी इसको कहते हैं ऑर्गन सिस्टम, इसको ऑर्गन सिस्टम कहते हैं, ठीक। और फिर आखिरी में जब कई सारे ऑर्गन सिस्टम मिलते हैं तो क्या बनता है हमारा, हमारा बनता है बॉडी, ठीक, बॉडी हमारा तब बनता है। तो ये हो गया कैसे हमारे क्या-क्या मिलके हमारे शरीर का निर्माण होता है, कैसे कैसे निर्माण होता है। अब आते हैं हम कोशिका पे, यानी सेल पे। देखिए कोशिका शरीर की रचना एवं कार्यात्मक इकाई है। इनकी संख्या जीवों में अलग-अलग होती है, जैसे अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना आदि जीव एक कोशिकीय या एक कोशिका से बने होते हैं। ये एक कोशिका जीव कहलाते हैं। केचुआ, हाथी, मनुष्य, बंदर, बरगद आदि में अनेक कोशिकाएं होती हैं। ये बहुकोशिकीय जीव या बहुकोशिका जीव कहलाते हैं। कोशिकाओं की संख्या चाहे जितनी भी हो, सभी जीवों में पोषण, उत्सर्जन, वृद्धि, श्वसन तथा जनन जैसी प्रक्रिया जैसी क्रियाएं होती रहती हैं। यानी हर कोशिका चाहे एक कोशिकीय जीव हो चाहे बहुकोशिकीय जीव हो, ठीक, सभी में पोषण होता है, उत्सर्जन होता है, वृद्धि भी होता है, श्वसन भी होता है और जनन भी होता है। जनन का मतलब हो गया कि वो अपने जैसे और भी जीवों को उत्पन्न कर सकते हैं।
देखिए, कोशिका जीवन की आधारभूत संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है। यानी हम एक तो शरीर की सबसे छोटी इकाई यही है कोशिका। कई सारी कोशिका मिलके ही तब एक शरीर का निर्माण करती हैं। अब देखिए यहाँ पे अमीबा का ये चित्र दिया हुआ है। ये अमीबा जो है ये एक कोशिकीय जीव होता है और इस अमीबा का कोई निश्चित आकार नहीं होता है। ठीक, आप लोग ये भी याद कर लीजिए कि अमीबा का कोई निश्चित आकार नहीं होता है। ये देखिए ये पैरामीशियम है, ये ये इधर ये जो बना है ये पैरामीशियम है। ये थोड़ा जो हमारा चप्पल होता है या जूता होता है उसका जो सोल होता है उसके आकार के जैसा होता है। ये भी एक कोशिकीय जीव है, लेकिन पैरामीशियम का जो आकार है वो निश्चित है, वो इसी आकार में मिलेगा। ठीक, तो ये दोनों हमारे क्या हो गए, एक कोशिकीय जीव में आते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, उपर्युक्त विवरण के आधार पर यह कहा जा सकता है कि जीवों के शरीर को बनाने वाली सबसे छोटी इकाई कोशिका है, जिसमें जीवन के सभी कार्य होते हैं। यानी जीवन के सभी कार्य होने का मतलब जो कोशिका होती है वो कोशिका ऊर्जा ग्रहण भी करती है, ऊर्जा प्रदान भी करती है, श्वसन भी करती है, अपना पोषण भी करती है। ठीक, हमारे शरीर में जितनी भी कोशिकाएं हैं हर कोशिका श्वसन करती है। श्वसन करेगी, ऊर्जा ग्रहण करेगी, तभी वो काम कर पाएगी, तभी वो अपना पोषण कर पाएगी, तभी वो बढ़ पाएगी। जब पोषण होगा उसका तभी वो ग्रोथ करेगी, वृद्धि करेगी। ठीक, चलिए आगे अब बढ़ते हैं। कोशिकाओं की एक विशेषता यह भी है कि उनकी आकृति एवं आकार एक समान नहीं होते। जैसे अमीबा अनियमित आकृति का जीव है, जबकि पैरामीशियम एक पैरामीशियम की आकृति चप्पल जैसी होती है। अभी मैंने ऊपर बताया कि जो पैरा अमीबा है उसकी आकृति निश्चित नहीं होती है, जबकि जो पैरामीशियम है उसकी आकृति चप्पल के जैसी होती है। बहुकोश बहुकोशिका जीव के शरीर में उपस्थित कोशिकाएं चपटी, गोल, अंडाकार, घनाकार या अनियमित आकृति की भी हो सकती हैं। साथ ही कुछ कोशिकाएं छोटी तथा कुछ बड़ी भी हो सकती हैं। यानी जो बहुकोशिकीय जीव होते हैं उनमें जो कोशिका का आकार है वो कई तरह का हो सकता है। जैसे गोल भी हो सकता है, ये देखिए यहाँ दिया है ना, ये गोल आकार का हमारा कोशिका हो गया। ये देखिए तर्करूपी आकार है इसका, इस कोशिका का। ये कोशिका हमारी क्या है, ये लंबी शाखान्वित कोशिका है। तो ये सारी तरह की कोशिका पाई जा सकती हैं किसी बहुकोशिकीय जीव के अंदर।
अब कोशिका को देखने के लिए एक क्रियाकलाप बताया गया है, वो देखते हैं। देखिए, इस क्रियाकलाप में हम इस्तेमाल करेंगे प्याज की झिल्ली का। जैसे आपने प्याज देखा होगा तो प्याज जब छिलते हैं तो कभी-कभी छिलते हुए आपने देखा होगा कि उसमें बहुत पतली सी एक परत होती है, झिल्ली नुमा, बहुत पतली सी परत होती है, सफ़ेद सफ़ेद, ठीक। उसी झिल्ली का इस्तेमाल करना है हमको ये कोशिका देखने के लिए। अब देखिए क्रियाकलाप कैसे करेंगे। इस प्याज पर इस पर प्याज की पतली झिल्ली का एक टुकड़ा निकाल कर रखिए। इस स्लाइड पर लाल अभिरंजक सेफ्रीनिन, सेफ्रेनिन एक अभिरंजक होता है लाल रंग का, ठीक, उसकी एक बूंद डालकर दो तीन मिनट प्रतीक्षा कीजिए। यदि अभिरंजक सेफ्रेनिन अधिक हो जाता है तो पानी से पानी डालकर उसे धो लें। साफ स्लाइड पर एक बूंद ग्लिसरीन लें तथा उस पर अभिर अभिरंजित प्याज का टुकड़ा रखकर कवर स्लिप से ढक दीजिए। ठीक, जो स्लाइड हम शीशे की एक ट्रांसपेरेंट शीशा लेते हैं, वो स्लाइड नुमा एक आकार का होता है। वो जो स्लाइड होती है ना, उसका आकार ऐसे ही होता है, शीशे का होता है, वो ऐसे आकार होता है उसका, ठीक। तो उसी के ऊपर हम जो प्याज की झिल्ली है ऐसे रख लेंगे कहीं बीच में। फिर इसके ऊपर हम जो अभिरंजक है हमारा सेफ्रेनिन का, उसको इसके ऊपर डालेंगे, ठीक। और डालने के बाद एक दूसरा ऐसे स्लाइड लेंगे इसी प्रकार का, और इसको उठा के हम इसके ऊपर ऐसे पूरा ढक देंगे, पहली स्लाइड के ऊपर रख देंगे, ठीक। अब क्या करेंगे फिर, सूक्ष्मदर्शी द्वारा अवलोकन कीजिए, ठीक। फिर क्या करेंगे, सूक्ष्मदर्शी के द्वारा हम जब इस भाग को देखेंगे तो हमको इस जैसी आकृति वहाँ पे दिखाई देगी। अब इस आकृति में देखिए क्या क्या है, ये जो गोल से बने हुए हैं इनको कहते हैं केंद्रक, ठीक, या न्यूक्लियस होते हैं ये। और ये जो इनके बगल ये वाली जगह है इसको कहते हैं कोशिका द्रव्य, ठीक। तो ऐसी कुछ चीज़ें हमको सूक्ष्मदर्शी से जब हम देखेंगे तो हमको दिखाई देगी। देखिए, सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग पक्षी का अंडा है, यानी जो शुतुरमुर्ग पक्षी होता है उसका जो अंडा होता है ना, वो पृथ्वी पर अभी तक पाया जाने वाला सबसे बड़ी कोशिका कहा जाता है।
सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा नामक जीव की होती है। एक सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा होता है और सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा नामक जीव की होती है। सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका होती है जो एक मीटर तक लंबी हो सकती है। अगर कोई पूछता है कि सबसे लंबी कोशिका क्या है तो हम कहेंगे तंत्रिका कोशिका। अब आगे आते हैं कोशिका की संरचना। अब देखिए इसमें कोशिका की संरचना का अध्ययन करने के लिए सूक्ष्मदर्शी यंत्र की आवश्यकता होती है। देखिए अगर हमको कोशिका के बारे में जानना है, कोशिका को देखना है, तो हमारे पास सूक्ष्मदर्शी यंत्र होना ज़रूरी है, तभी हम उसको देख पाएंगे, तभी हम उसके बारे में अध्ययन और अधिक कर पाएंगे। क्योंकि कोशिका इतनी छोटी होती है कि हम अपने सामान्य आंखों से उसको अच्छे से नहीं देख सकते। कोशिका का अध्ययन सर्वप्रथम वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में किया था। इन्होंने स्वयं के बनाए हुए सूक्ष्मदर्शी से कोशिका को देखा था। तो ये आप याद कर लेंगे, सर्वप्रथम कोशिका का अध्ययन किसने किया? रॉबर्ट हुक वैज्ञानिक थे, उन्होंने 1665 में किया था। अब ये देखिए, ये कोशिका के चित्र हैं। ये जो चित्र है ये है पादप कोशिका का, और ये जो चित्र है ये है जंतु कोशिका का। पादप कोशिका मतलब पेड़ पौधों की जो कोशिका होती है उसको पादप कोशिका कहते हैं, और जंतु कोशिका मतलब जैसे कुत्ता, बिल्ली, मानव, मनुष्य, ये सब जो हैं वो जंतु कोशिका में आते हैं। अब देखिए पादप कोशिका के चित्र में ये देखते हैं, ये देखिए यहाँ पे हरित लवक दिया हुआ है। ये हरित लवक मतलब ये क्लोरोफिल हो गया हमारा। ये कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति मतलब कि ये ये जो मोटी मोटी लाइन ऐसे बनी हुई है ना, इसी को कोशिका भित्ति कहते हैं। ये रितिका है, ये देखिए ये बीच में जो खाली जगह है ये जल है। अब देखिए दोनों कोशिका में ये देखिए ये सारी इधर की ये जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें सिर्फ किस में पाई जाती हैं? पादप कोशिका में पाई जाती हैं। अब ये जो चीज़ें हैं ये चीज़ें पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाई जाती हैं। ठीक, सेंट्रोसोम ये जंतु कोशिका में पाया जाता है, लाइसोसोम्स ये भी जंतु कोशिका में पाया जाता है। अब देखिए राइबोसोम्स जो है ये पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है।
और ये जालिका है, ये भी दोनों में पाया जाता है। केंद्रक भी दोनों में पाया जाता है। कोशिका झिल्ली जो होती है वो भी दोनों में पाई जाती है। कोशिका द्रव्य ये भी दोनों में पाया जाता है। और माइटोकॉन्ड्रिया ये भी पादप और जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है। अब इन सब के बारे में है हम आगे और पढ़ते हैं थोड़ा। देखिए, सामान्यतः एक कोशिका में कोशिका झिल्ली, केंद्रक तथा कोशिका द्रव्य नामक तीन भाग होते हैं। साथ ही कोशिका द्रव्य में अनेक छोटी छोटी रचनाएं भी दिखाई देती हैं, जिन्हें कोशिकांग कहते हैं। रचनात्मक दृष्टि से पौधों एवं जंतुओं की कोशिकाएं अलग-अलग प्रकार की होती हैं। पौधे एवं जंतु की जंतु की कोशिका में कुछ कोशिकांग समान तथा कुछ कोशिकांग असमान होते हैं। एक पादप एवं जंतु कोशिका की रचना जो ऊपर चित्र है उसमें ये देखिए यहाँ पे दिखाया गया है, ये चित्र में सब कुछ बताया गया है। अब जो उसमें मुख्य मुख्य चीज़ें बताई गई हैं, जैसे देखिए चित्र में ये कोशिका भित्ति हो गई, रितिका हो गई, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, कोशिका द्रव्य हो गया, तो इन सब के बारे में हम अब थोड़ा-थोड़ा पढ़ेंगे। देखिए, प्रमुख कोशिकांग एवं उनके कार्य। अब हम देखते हैं इनके कार्य क्या होते हैं। कोशिका झिल्ली, इसका कार्य क्या होता है? यह प्रत्येक कोशिका में चारों ओर पाई जाने वाली झिल्ली है जो कोशिका को स्थिर रखती है तथा कोशिका के अंदर बाहर पदार्थों के आदान प्रदान को नियंत्रित करती है। यह सभी कोशिकाओं में अवश्य उपस्थित रहती है। देखिए, ये जो कोशिका झिल्ली इस चित्र में आप देख रहे हैं, ये यहाँ पे लिखा ना कोशिका झिल्ली, ये यही इसी चीज़ को कहते हैं हम क्या, कोशिका झिल्ली। ठीक, ये और पादप में ऐसी जो ये अंदर अंदर को बनी है इसी को कहते हैं हम कोशिका झिल्ली। ये हो गया कोशिका झिल्ली। अब आते हैं कोशिका भित्ति पे। पौधों में कोशिका कोशिकाओं में पौधों की कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली के बाहर एक मोटी और मजबूत परत होती है जिसे कोशिका भित्ति कहते हैं। कोशिका भित्ति एक दृढ़ संरचना है जो कोशिका की रक्षा करती है। यह केवल पौधों में पाई जाती है। देखिए, अभी चित्र में मैंने बताया था कोशिका भित्ति क्या है। ये देखिए, जो बाहर की तरफ ये मोटी मोटी लाइनें हैं, ठीक, ये इसी को कहते हैं कोशिका भित्ति। ये जो मोटी सी लाइन है ना गुलाबी रंग की, ये इसको कहते हैं कोशिका भित्ति। ये मजबूत होती है, थोड़ा दृढ़ होती है, जिससे जो कोशिका होती है, कोशिका का अंदर का भाग है वो सुरक्षित रहे।
अब आते हैं केंद्रक पे, न्यूक्लियस पे। यह कोशिका का सबसे महत्वपूर्ण कोशिकांग है, जो सामान्यतः जंतुओं, जंतु कोशिका के मध्य में होता है, परंतु पादप कोशिकाओं में यह परिधि की ओर होता है। इसका कार्य कोशिका की वृद्धि एवं विभाजन करना है। यह पूरी कोशिका की रचना व कार्य पर नियंत्रण रखता है। देखिए अब ये जो केंद्रक है, ये चित्र में देखिए, जो पादप कोशिका है इसमें केंद्रक यहाँ पाया जाता है, ये किनारे जो है देखिए यहाँ किनारे पाया जाता है, जबकि जंतु कोशिका में जो केंद्रक होता है वो मध्य में पाया जाता है। ठीक, पाया दोनों में जाता है, लेकिन जंतु कोशिका में मध्य में पाया जाता है, लेकिन केंद्रक में जो इसमें पाया जाता है पादप कोशिका में वो परिधि की तरफ पाया जाता है, यानी कि किनारे पाया जाता है। और ये क्या काम करता है, ये पूरी रचना और कार्य कार्य प्रणाली पे इसके नियंत्रण रखता है। अब आते हैं हम कोशिका द्रव्य पे। केंद्रक तथा कोशिका झिल्ली के बीच में उपस्थित जीव द्रव्य को कोशिका द्रव्य कहते हैं। उसमें कई प्रकार के कोशिकांग पाए जाते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, गाल्जिकाय, हरित लवक आदि। ये देखिए, ये जीव द्रव कहते हैं इस चीज़ को। देखिए ये जो अब इन दोनों जो लाइन मैं बना रहा हूँ, इन दोनों के बीच की जो लाइन है, इन दोनों के बीच में जो जगह है, इसी को हम कहते हैं क्या, जीव द्रव। ठीक, कोशिका द्रव। ठीक, इन्हीं के बीच में देखिए हरित लवक पाया जाता है, इन्हीं के बीच में रिक्तिका भी पाई जाती है। ठीक, ऐसे ही इन्हीं के बीच में ये देखिए यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। तो इस तरह ये जीव द्रव या कोशिका कोशिका द्रव के बीच में ही ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। अब आते हैं माइटोकॉन्ड्रिया पे। यह दोहरी झिल्ली से घिरी कैप्सूल के आकार की रचना होती है, जो श्वसन क्रिया में भाग लेकर ऊर्जा उत्पन्न करता है तथा संचित करता है। यानी ये ऊर्जा को उत्पन्न भी करता है और उसको संजो के भी रखता है। इस कोशिका का इसे कोशिका का ऊर्जा गृह या पावर हाउस भी कहते हैं। जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है इसी को हम शरीर का ऊर्जा का स्रोत कहते हैं या पावर हाउस कहते हैं, जहाँ पे ऊर्जा बनती है।
अब आते हैं हरित लवक पे। यह केवल हरी पादप कोशिकाओं में ही पाया जाता है तथा प्रकाश संश्लेषण का कार्य करता है। हरित लवक मतलब क्लोरोफिल। क्लोरोफिल के कारण ही प्रकाश संश्लेषण की यानी फोटोसिंथेसिस की क्रिया हो पाती है हरे पौधों में। ठीक, हरे पौधों में इसी के कारण ही जो प्रकाश संश्लेषण होता है उसकी क्रिया हो पाती है, जिससे पौधे अपना भोजन बनाते हैं। और पौधे की जो पत्तियां होती हैं उनका रंग हरा क्यों होता है? इसी हरित लवक के कारण ही। अगला देखते हैं तारक काय। यह केंद्रक के पास पाया जाता है तथा कोशिका विभाजन में सहयोग करता है। यह सिर्फ जंतु कोशिकाओं में पाया जाता है। रितिका देखते हैं। यह पादप एवं जंतुओं दोनों कोशिकाओं में पाई जाती है, परंतु पौधों में एक बड़ी रितिका केंद्र में होती है, जबकि जंतुओं या जंतु कोशिका में छोटी-छोटी अनेक रितिकाएं कोशिका में बिखरी होती हैं। इनका कार्य पानी, लवण आदि पदार्थ पदार्थों का संग्रह करना तथा इनकी मात्रा का संतुलन बनाए रखना। तो इनका कार्य क्या होता है? जो चीज़ें उस कोशिका में उपलब्ध हैं, जैसे पानी हो गया, लवण हो गया या पदार्थ का जो संग्रह होता है, उनकी मात्रा का संतुलन बनाना ही इनका काम होता है। गाल्जिकाय देखते हैं। पदार्थों का संश्लेषण, भंडारण एवं स्रावण करना इनका प्रमुख कार्य है। लाइसोसोम्स, ये कोशिका में आने वाले पदार्थों को पचाने का कार्य करते हैं। राइबोसोम्स, ये प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होते हैं। ठीक, यानी ये एक तरह से इनको हम कह सकते हैं प्रोटीन निर्माण की फैक्ट्री। राइबोसोम्स को हम क्या कह सकते हैं? प्रोटीन निर्माण की फैक्ट्री। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया को हम क्या कह सकते हैं? ऊर्जा गृह कह सकते हैं, वैसे ही राइबोसोम्स को हम प्रोटीन निर्माण की फैक्ट्री कहते हैं। अब आगे आते हैं अंतःप्रद्रव्य जालिका। झिल्लियों की बनी हुई जटिल जालनुमा संरचना अंतःप्रद्रव्य जालिका कहलाती है, जो कि केंद्रक से जुड़ी होती है, अतः इसे मुक्त रूप से पाई जाती है। यह केंद्रक झिल्ली व कोशिका द्रव्य के बीच में संबंध बनाती है। यह प्रोटीन के संश्लेषण में सहायता करती है। यानी ये प्रोटीन का संश्लेषण जो होता है, प्रोटीन राइबोसोम्स जो बनाता है, उसमें भी सहायता करते हैं।
अब आते हैं पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका में अंतर। पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका में अंतर। देखिए यहाँ तालिका में दिया हुआ है, एक तरफ पादप कोशिका, एक तरफ जंतु कोशिका। देखिए कई चीज़ें पादप कोशिका और जंतु कोशिका में समान भी होती हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में पाया जाता है, कोशिका द्रव दोनों में पाया जाता है। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो समान हैं, लेकिन जो भिन्न है उनको देखना है हमें यहाँ, जो जो अंतर है। देखिए पहला, कोशिका भित्ति पाई जाती है किसमें? पादप कोशिका में, लेकिन जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। पादप कोशिका में हरित लवक पाए जाते हैं, जंतु कोशिका में हरित लवक नहीं पाए जाते हैं। सेंट्रोसोम्स अनुपस्थित होते हैं पादप कोशिका में, सेंट्रोसोम्स उपस्थित होते हैं जंतु कोशिका में। रितिका बड़ी तथा संख्या में एक होती है, जंतु कोशिका में रितिकाएं छोटी तथा संख्या में अधिक होती हैं। पादप कोशिका में केंद्रक परिधि की ओर हो सकता है, जबकि जंतु कोशिका में अधिकांश जंतु कोशिकाओं में केंद्रक मध्य में होता है। तो ये हो गए पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर। अब उत्तक, अब आते हैं, अभी हम पढ़ रहे थे क्या, कोशिका यानी सेल के बारे में पढ़ रहे थे। अब हम पढ़ते हैं उत्तक यानी टिश्यू के बारे में। ठीक, देखिए सभी जीवित प्राणी व पौधे कोशिकाओं से बने होते हैं। अमीबा, पैरामीशियम जैसे एक कोशिका जीव में सभी जैविक क्रियाएं, जैसे जैविक क्रियाएं का मतलब देखिए जैविक क्रियाओं में यही चीज़ें आती हैं, श्वसन, पाचन, उत्सर्जन आदि, ये सारी जैविक क्रियाओं में आते हैं। एक ही कोशिका में संपन्न होती है। क्यों? अमीबा और पैरामीशियम एक कोशिकीय जीव हैं, इसीलिए इनमें सभी जैविक क्रियाएं एक ही कोशिका में संपन्न होती हैं। बहुकोशिका जीवों में असंख्य कोशिकाएं होती हैं। इनमें विशेष कार्य कोशिकाओं के समूह द्वारा किया जाता है, जैसे मनुष्य में पेशीय कोशिकाओं का समूह संकुचन एवं प्रसारण करता है। तंत्रिका कोशिकाएं संदेशों को पहुंचाने का कार्य करता है तथा पौधों में जल का संवहन जाइलम द्वारा होता है। कोशिकाओं के ऐसे समूह को क्या कहते हैं या क्या कहा जाता है? शरीर के अंदर ऐसी कोशिकाएं जो एक तरह से एक तरह के कार्य को संपन्न करने में दक्ष होती हैं, वे समूह में होती हैं। देखिए समान रचना व उत्पत्ति वाली कोशिकाओं का समूह जिनके द्वारा विशिष्ट कार्य संपन्न होता है या होते हैं, उत्तक कहलाते हैं।
यानी जैसे देख लीजिए हमारा हाथ है, ठीक। अब हमारा हाथ जो है वो एक विशिष्ट कार्य करता है, ठीक, पकड़ता है, हाथ उठता है, हाथ से हम कोई चीज़ पकड़ के उठा सकते हैं। तो ये एक तरह के ऊतक से बना हुआ है, ठीक, एक तरह की कोशिकाओं का समूह है जिससे हमारे हाथ का निर्माण हुआ है, ठीक। यानी इसमें जो ऊतक आए हैं वो किसी कई सारी एक कोशिका के समूह से मिलकर बने हैं, तब जाके ये ऊतक या ये टिश्यू बनता है। अब पादप पादप ऊतक देखते हैं या जो पौधों के ऊतक होते हैं, प्लांट टिश्यू जिसे कहते हैं हम। जंतुओं में लंबाई वृद्धि एक निश्चित आयु तक होती है, ये आप पहले ही पढ़ चुके हैं, पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं आप कि जो जंतुओं में वृद्धि होती है वो एक निश्चित आयु तक होती है, परंतु जो पौधों में होती है वो जीवन पर्यंत तक होती है, यानी जब तक वो जीवित हैं तब तक उनमें वृद्धि होगी, परंतु पौधों में वृद्धि जीवन भर होती है जिससे नई शाखाएं बनती हैं। अतः इससे यह स्पष्ट है कि पौधों में पौधों के कुछ ऊतक जीवन भर विभाजित होते रहते हैं। ये ऊतक पौधों के कुछ भाग में सीमित रहते हैं। ऊतकों के विभाजन क्षमता के आधार पर ही पौधों में ऊतक पौधों के ऊतक, जिन्हें पादप ऊतक कहते हैं, प्लांट टिश्यू, पौधों के ऊतकों को प्रविभाजी ऊतक एवं अस्थायी ऊतक में वर्गीकृत किया गया है, ठीक। तो जो प्लांट टिश्यू होते हैं या पादप ऊतक होते हैं, इनको दो भागों में विभाजित किया गया है, एक प्रविभाजी ऊतक और दूसरा अस्थायी ऊतक। अब देखते हैं प्रविभाजी ऊतक। पौधों में वृद्धि कुछ निश्चित क्षेत्रों में, जैसे जड़ या तने की कलिकाओं के शीर्ष भाग में होती है। ऐसा विभाजन उन भागों में पाए जाने वाले ऊतक के कारण होता है। ऐसे ऊतक को प्रविभाजी ऊतक या विभाज्योतक या निरंतर विभाजित होने वाले ऊतक कहा जाता है, ठीक। इनमें से हम कुछ भी कह सकते हैं, प्रविभाजी ऊतक भी कह सकते हैं, विभाज्योतक कह सकते हैं या निरंतर विभाजित होने वाले ऊतक। अब इसके लिए एक क्रियाकलाप दिया हुआ है। क्रियाकलाप में क्या कहा है, देखिए दो कांच का जार लेंगे, दोनों में हम पानी भर देंगे और दोनों के ऊपर ऊपर एक प्याज का टुकड़ा, जिधर प्याज का टुकड़ा मतलब जो प्याज है उसमें जिस तरफ जड़ होती है वो वाला टुकड़ा पानी की तरफ यानी गिलास के अंदर की तरफ रहेगा। ऐसे करके हम गिलास पे रख देंगे, दोनों गिलास पे। फिर अब देखिए क्या कह रहा है, दो कांच के जार लेते हैं, उसमें पानी भर देते हैं। अब दो प्याज लेते हैं और अलग-अलग जारों में एक एक कर प्याज रख देते हैं। पाँच दिन तक दोनों प्याज की जड़ों की लंबाई मापते हैं। पहले, दूसरे, तीसरे दिनों में दोनों जार के प्याज की मूल की लंबाई माप लेते हैं। दूसरे जार में रखी प्याज की जड़ को चौथे दिन लगभग एक सेंटीमीटर काट लें। यानी इस जार में जो प्याज है इसकी जड़ को लगभग एक सेंटीमीटर हम काट देंगे। इसके बाद दोनों जार में रखी प्याज की जड़ों की लंबाई को पाँच दिनों तक पुनः अवलोकन करें और उसमें प्रत्येक दिन की वृद्धि की माप जो नीचे तालिका बनी है या जहां भी आप चाहें वहां लिखें। ठीक, इसी प्रकार आप देखिए यहाँ पे लिखा है प्याज के साथ है, तो इसी प्रकार आप जलकुंभी के साथ भी ये काम कर सकते हैं। अब देखिए इससे होता क्या है, देखिए इससे होता ये है, जब हम दूसरे जार में रखे प्याज की जड़ को, जड़ के अगले हिस्से को काट देते हैं तो वे वृद्धि करना बंद कर देते हैं। ठीक, ये इसीलिए ये प्रविभाजी ऊतक होते हैं। ठीक, अब देखिए अस्थायी ऊतक क्या होते हैं, अ, ये है अस्थायी ऊतक। देखिए प्रविभाजी ऊतक द्वारा बनी नई कोशिकाओं में कोई परिवर्तन होता है, क्या वे पुनः विभाजित होती हैं? तो ये सारी चीज़ें देखते हैं इसमें। ये पादप शरीर में विकसित होकर तथा विभाजन क्षमता खोकर अन्य विशिष्ट कार्य करती हैं। इनके समूह को अस्थायी ऊतक कहते हैं। देखिए जैसे जड़, तना, पत्ती तथा अन्य भागों में अस्थायी ऊतक देख सकते हैं। यानी जो पादप, पादपों में होता, पौधों में जो जड़ होते हैं, तना होते हैं या पत्तियां होती हैं, वो क्या होते हैं, उन भागों में हमको अस्थायी ऊतक मिलते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, सरल ऊतक एवं जटिल ऊतक। अब जो अस्थायी ऊतक होते हैं इनको दो ऊतकों में बांटा गया है, एक सरल ऊतक, एक जटिल ऊतक। ये दोनों ऊतक मिलकर बढ़ते हुए पादप का गठन करते हैं। सरल ऊतक एक ही प्रकार की कोशिकाओं से बने होते हैं। पादप निर्माण में इन ऊतकों का विशेष योगदान है। जटिल ऊतक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। इन्हें संवहन ऊतक भी कहते हैं। जैसे जाइलम और फ्लोएम जटिल ऊतकों के उदाहरण हैं। अभी ऊपर आपने पढ़ा जाइलम ऊतक क्या करता है, जल का या खनिज लवण का संवहन करता है पेड़ों में। और जो फ्लोएम ऊतक होता है उसका काम होता है जो भोजन बना है उसको वृक्ष के या पौधे के हर भाग में पहुंचाना।
तो अगर कोई पूछता है जा, जाइलम और फ्लोएम का काम क्या है, तो जाइलम जल और खनिज लवण को खींचता है, ठीक, और या एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता है, और फ्लोएम जो भोजन बनता है उसको एक जगह से या मतलब पूरे वृक्ष में या पूरे पौधे में हर जगह पहुंचाता है। देखिए यहाँ पे एक क्रियाकलाप दिया है, जाइलम फ्लोएम को कैसे देखेंगे। देखिए, गुलमेहंदी अथवा टमाटर का एक छोटा पौधा लें, एक कांच के बर्तन में आधा पानी भरकर उसमें लाल स्याही की कुछ बूंदें डाल दें। इस रंगीन पानी में पौधे की जड़ों को डुबाकर छोड़ दें। लगभग 10 से 15 घंटे पश्चात पौधे को बाहर निकाल लें। पौधे के तने को अनुप्रस्थ काट या क्षैतिज काट लें। हैंड लेंस की सहायता से फिर देखें। केंद्रीय घेरे में लाल रंग के छोटे-छोटे धब्बे दिखाई दे, देते हैं, जिन्हें संवहन पूल कहते हैं। ये ये जो दिखाई देते हैं ना, ये इन्हीं को संवहन पूल कहते हैं। संवहन पूल जाइलम और फ्लोएम नामक ऊतक से मिलकर बनते हैं। इन्हें संवहन कार्य, इनसे संवहन कार्य होता है। ठीक, अगर पूछते हैं संवहन पूल किससे बना है, तो हम कहेंगे जाइलम और फ्लोएम नामक ऊतक से बने होते हैं। देखिए पादप ऊतक के कार्य। पौधों की जड़ों द्वारा अवशोषित जल एवं खनिज लवण को पत्तियों तक पहुंचाने का कार्य जाइलम ऊतक करते हैं। यानी जो पानी हो गया, खनिज लवण हो गए, ये सब खींच के या अवशोषित करके पत्तियों तक पहुंचाने का कार्य कौन करता है? जाइलम। पत्तियों में निर्मित भोज्य पदार्थ पौधों के विभिन्न अंगों तक पहुंचाने का कार्य फ्लोएम ऊतक का होता है। ठीक, ये दोनों के कार्य होते हैं। अब आते हैं हम जंतु ऊतक पे। देखिए एपिथेलियम ऊतक, जंतु ऊतक में एक ऊतक पाया जाता है एपिथेलियम ऊतक। एपिथेलियम ऊतक शरीर और अंगों का बाह्य स्तर बनाते हैं। यह ऊतक पूरे शरीर का बाहरी आवरण बनाता है, अतः इसे आवरण ऊतक भी कहा जाता है। खोखले अंगों जैसे मुख गुहा, आमाशय, आंत, श्वास नली, फेफड़े, रक्त नलिकाओं आदि के भीतरी सतह इसी ऊतक के बने होते हैं। अब आप अगर एपिथेलियम को देखना चाहते हैं तो उसका एक तरीका है, आपने मेढकों को देखा होगा, ठीक। तो अगर आ, कोई मेढक ऐसे पकड़ लीजिए, ठीक, मेढक को एक बर्तन में पानी लीजिए और मेढक को उसमें रख दीजिए, ठीक। अब देखेंगे आप कि मेढक जब उस पानी में रहता है तो उस पानी में हल्की सी चमकदार एक परत बन जाती है।
जो वो परत होती है वो एपिथेलियम ऊतक का ही बना होता है, ठीक। तो वही ऊतक एपिथेलियम होता है। तो ऐसे आप देख सकते हैं। चलिए अब आते हैं संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक विभिन्न अंगों को जोड़ते हैं और सहारा प्रदान करते हैं, जैसे अस्थि, रक्त आदि। संयोजी ऊतक शरीर के विभिन्न अंगों को एक दूसरे से तथा एक ऊतक को दूसरे ऊतक से जोड़ने में मदद मदद करते हैं। ये ऊतक के बीच के स्थानों को भरने, दृढ़ता प्रदान करने में भी सहायक होते हैं। संयोजी ऊतक कई प्रकार के होते हैं। देखिए पहला देखते हैं अंतरालीय ऊतक। ये त्वचा के नीचे, पेशियों के बीच बीच में तथा रक्त वाहिनियों एवं तंत्रिकाओं के चारों ओर पाया जाता है। अब देखिए जो हमारे हाथ की त्वचा होती है उसके नीचे नसें होती हैं। जो हमारी नसें होती हैं उन नसों के चारों ओर जो चीज़ पाई जाती है वो अंतरालीय ऊतक होते हैं। अब अस्थि या उपास्थि। अस्थि सबसे कठोर ऊतक है। अस्थि मतलब हड्डी, जो हमारे शरीर में हड्डियां होती हैं उन्हीं को अस्थि कहते हैं। तो वो क्या होता है, वो सबसे कठोर ऊतक होते हैं। किसके बने होते हैं? इसमें कैल्शियम तथा खनिज पाया जाता है, जिससे इसमें दृढ़ता आ जाती है। शरीर को ढांचा, ढांचा मतलब जो हमारे शरीर का कंकाल होता है, यानी हमारे शरीर में अगर हम सारी चर्बी या फैट जो स्किन है सब कुछ निकाल दिया जाए, उसके बाद सिर्फ हड्डी हड्डी बचेगा, तो उस चीज़ को हम क्या कहेंगे, कंकाल। उसी को कहते हैं स्केल्टन, ठीक, इंग्लिश में स्केल्टन कहते हैं या फिर ऐसे कंकाल कहते हैं। शरीर को ढांचा प्रदान करने में इसका विशेष योगदान होता है, जबकि उपास्थि लचीला होता है, जैसे बाह्य कर्ण की कर्ण उपास्थि का बना होता है। हमारा जो कान होता है ना, कान जो जिस कान को हम छू सकते हैं बाहर से, ये कान जिस चीज़ का बना होता है इसी को कहते हैं उपास्थि, इसी को कार्टिलेज कहते हैं, ठीक। अब आते हैं रक्त पे। यह एकमात्र ऊतक है जो तरल अवस्था में होता है, अतः इसे तरल संयोजी ऊतक कहते हैं। रक्त का तरल भाग प्लाज्मा होता है तथा इसमें तीन प्रकार के रक्त कणिका पाई जाती है। लाल रक्त कणिका रेड ब्लड सेल कहते हैं, श्वेत रक्त कणिका वाइट ब्लड सेल और फिर प्लेटिलेट।
देखिए, शरीर में लाल रक्त कणिकाओं की कमी हो जाने से रक्तहीनता या इसी को हम क्या कहते हैं, एनीमिया हो जाता है। ठीक, श्वेत रक्त कणिका रोगाणुओं का भक्षण करती है, इसकी कमी से शरीर की प्रतिरोधक क्षमता घट जाती है। प्लेटिलेट रक्त के जमने में सहायता करती है, जिससे चोट लगने पर रक्त का बहाव नियंत्रित होता है। आपने देखा होगा ना, जब हम कहीं गिर विर जाते हैं तो हमारे हमारा हाथ छिल जाता है, लेकिन कुछ देर बाद जहाँ से खून निकलता है वो खून वहाँ पे थक्का जम जाता है। तो वो थक्का जमाने का काम कौन करता है? प्लेटिलेट करता है। इसीलिए प्लेटिलेट की मात्रा अगर कम हो जाए शरीर में तो खून का थक्का बनना रुक जाएगा या कम हो जाएगा। अब आते हैं पेशीय ऊतक पे। देखिए, पेशीय ऊतक हमारे शरीर में कुछ विशेष कोशिका होती है जिन्हें पेशी कोशिका कहते हैं। पेशी कोशिकाओं के समूह में पेशी ऊतक बनाते हैं। ये अंगों को गति प्रदान करने में सहायता सहायक होते हैं। कुछ पेशियों में हम अपनी इच्छा अनुसार गति करा सकते हैं या उनकी गति को रोक सकते हैं, जैसे हाथ पैर की पेशियाँ। हम हाथ को अपनी इच्छा अनुसार हिला सकते हैं, ठीक, पैर को भी अपनी इच्छा अनुसार हिला सकते हैं, ठीक। तो ये सब कैसी कोशिका हैं? ये सब, इन सब कोशिकाओं को हम ऐच्छिक कोशिका या ऐच्छिक पेशी कह सकते हैं, क्योंकि इन पे हमारा नियंत्रण होता है। इस तरह की पेशियों को ऐच्छिक पेशी कहा जाता है या रेखित पेशी, इन्हीं को रेखित पेशी भी कहते हैं, यानी ऐच्छिक पेशी भी कह सकते हैं और रेखित पेशी भी कह सकते हैं। सूक्ष्मदर्शी में अवलोकन करने पर पेशियों में हल्के तथा गहरे रंग की एक के एक एक के बाद एक रेखाएं या धारियों की तरह रचनाएं दिखाई देती हैं। ये देखिए, ये इस चित्र में ये ऐसे दिखाई देते हैं, ऐसे लाइन लाइन करके, ठीक। या फिर ऐसे, ये देखिए ऐसे ऐसे लाइन बनी होती है, ऐसे होते हैं ये रेखी। इन्हें रेखित पेशी भी कहते हैं। ये पेशियां काफ़ी मजबूत होती हैं और प्रायः कंकाल से जुड़ी होती हैं। कंकाल मतलब ये वो पेशियां होती हैं जो हड्डियों से जुड़ती हैं। आहार नाल में भोजन का खिसकना या रक्त नलिका का प्रसार अथवा संकुचन जैसी गति ऐच्छिक नहीं है। जैसे आपने देखा होगा ना, दिल धड़कता है, जो हमारा हार्ट धड़कता है वो तो उस पर तो हमारा नियंत्रण है नहीं। जो हमारा हार्ट है, हृदय है, वो अपने एक निश्चित स्पीड से, एक निश्चित चाल से धड़कता है। तो ये कैसी हो गई? ये ऐच्छिक क्रिया तो हुई नहीं, इसीलिए इसको हम कहते हैं अनैच्छिक पेशी या अनैच्छिक क्रिया हो गई। हम इनमें इच्छा अनुसार गति प्रारंभ या बंद नहीं कर सकते, इसलिए इनमें पाई जाने वाली पेशियों को अनैच्छिक पेशी कहते हैं। मूत्रवाहिनी में भी ये पेशियां पाई जाती हैं। इनकी कोशिकाएं लंबी और सिरा नुकीला होता है। इनको आरेखित पेशी भी कहते हैं। ठीक, ये देखिए यहाँ पे चित्र में, ये देखिए, ये जो ऐसी कोशिकाएं होती हैं, ऐसी कोशिकाओं से मिलके जो ऊतक बनते हैं वो ऊतक, ये ऊतक जो हैं ये आरेखित पेशी ऊतक कहलाते हैं। ठीक, देखिए हृदय की पेशियां जीवन भर लयबद्ध होकर प्रसार एवं संकुचन करती हैं। यह रचना में रेखित पेशी ऐच्छिक पेशी की तरह मजबूत एवं कार्य में अरेखित पेशी अनैच्छिक पेशी के समान होती हैं। रचना में जो होता है, जो हमारा हृदय है वो रचना में तो ऐच्छिक पेशी की तरह होता है, लेकिन जो कार्य होता है वो अनैच्छिक पेशी की तरह करता है। ठीक, अब आते हैं तंत्रिका ऊतक पे। देखिए तंत्रिका ऊतक का ये जो चित्र दिया है इसको देखिए, देखिए ये चित्र, इसमें जो ये हिस्सा है इसको डेंड्रॉन कहते हैं। बीच में ये जो केंद्रक होता है और ये किनारे ये जो हिस्सा होता है तंत्रिका काय होता है, और इसको ये जो ऐसे लाइन जैसी होती है इसको एक्सान कहते हैं। तो ये चित्र का, चित्र में जो हिस्से हैं उनका नाम है। चलिए अब इस पे आते हैं। विभिन्न प्रकार के उद्दीपनों को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक पहुंचाने का कार्य तंत्रिका ऊतक करते हैं। शरीर में कई सारी इच्छाएं आती हैं, कई तरह के इमोशन आते हैं। ठीक, इमोशन का मतलब डर, रोना, हंसना, ये सारी चीज़ें जो होती हैं। या फिर हम अपने दिमाग में कोई चीज़ सोचते हैं कि जैसे कोई चीज़ रखी है तो हम दिमाग में पहले सोचते हैं ना कि हाँ मुझे ये उठाना है, तब हमारा हाथ वहाँ तक जाता है और उस चीज़ को उठाता है। तो किसी चीज़ का उद्दीपन होता है तभी वो कार्य आगे होता है, उसके रिस्पॉन्स में हम कोई एक्शन लेते हैं।
तथा शरीर के विभिन्न अंगों के कार्यों में समन्वयन भी स्थापित करते हैं। तंत्रिका ऊतक तंत्रिकाओं या तंत्रिका कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, जिसे न्यूरॉन भी कहते हैं। ठीक, तो ये किससे मिलकर बने होते हैं? न्यूरॉन से मिलकर बने होते हैं। प्रत्येक न्यूरॉन का मुख्य भाग तंत्रिका काय कहलाता है। ये ये जो तंत्रिका काय है यही इसका मुख्य भाग कहलाता है। तंत्रिका काय से अनेक धागे जैसी रचनाएं प्रवर्ध निकलती हैं, इन्हें डेंड्रॉन कहते हैं। तंत्रिका काय का एक प्रवर्ध मोटा, लंबा व छोर पर शाखान्वित होता है, इसे तंत्रिकाक्ष या एक्सान कहते हैं। ये जो एक्सान है इसी को कहते हैं, ये लंबी सी जो लाइन होती है इसको कहते हैं। तंत्रिका काय में एक अस्पष्ट केंद्रक होता है। एक कोशिका का तंत्रिकाक्ष दूसरी कोशिका के डेंड्राइट से संपर्क में रहते हैं। ठीक, यानी ये चीज़ जो होती है ये दूसरे जो आ, हमारा दूसरा हिस्सा होगा इसके नीचे वो डेंड्रॉन के संपर्क में रहेगा। ठीक, तो एक एक करके ये कई सारे आपस में जाल जैसा बना देते हैं और आपस में जुड़े होते हैं। इस प्रकार शरीर के शरीर में तंत्रिकाओं का एक जाल सा बन जाता है। मस्तिष्क तथा रीढ़ रज्जु भी तंत्रिका ऊतकों के बने होते हैं। देखिए, ये जो हिस्सा होता है ये हिस्सा उठ के इसके नीचे आ जाता है। ऐसे ऐसे करके कई सारे तंत्रिकाएं आपस में जुड़ी हुई होती हैं और इन्हीं के द्वारा संदेश एक जगह से दूसरी जगह पहुंचता है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं जंतुओं में समन्वयन। देखिए, यदि पाचन क्रिया ठीक प्रकार से ना हो तो शरीर को आवश्यक पोषक पदार्थ नहीं प्राप्त होंगे, जिससे शरीर को ऊर्जा भी नहीं प्राप्त हो सकेगी। इस प्रकार यदि वृक्क कार्य करना बंद कर दे तो क्या होगा? रुधिर में उत्सर्जी पदार्थ एकत्रित हो जाएंगे तथा समस्त जैविक क्रियाएं प्रभावित हो जाएंगी। वृक्क मतलब जो हमारा किडनी होता है। किडनी का कार्य क्या होता है? रक्त को छानकर स्वच्छ करना। शरीर में जीवन की सभी प्रक्रियाएं एक दूसरे से संबद्ध होती हैं, जिनका आपस में तालमेल तथा उचित समायोजन होता है। इसे समन्वयन भी कहते हैं। जंतुओं में समन्वयन स्थापित करने का कार्य दो तंत्रों द्वारा होता है। पहला तंत्रिका तंत्र द्वारा, दूसरा अंतःस्रावी ग्रंथ द्वारा।
तो आते हैं अब हम तंत्रिका तंत्र पे। ये क्या होता है? तंत्रिका तंत्र शरीर में घटित होने वाली समस्त क्रियाओं के नियमन और नियंत्रण के लिए तंत्रिका तंत्र पाया जाता है। मनुष्य के तंत्रिका तंत्र में तीन मुख्य भाग होते हैं। पहला मस्तिष्क, दूसरा रीढ़ रज्जु, तीसरा तंत्रिकाएं। तंत्रिका तंत्र में ये तीन चीजें आती हैं, पहला मस्तिष्क, दूसरा रीढ़ रज्जु और तीसरा तंत्रिकाएं। अब देखते हैं मस्तिष्क। मस्तिष्क मतलब जो हमारा माइंड होता है, दिमाग। यह एक कोमल और महत्वपूर्ण अंग होता है जो कपाल में सुपर सुरक्षित होता है। यानी जो हमारा सर, मस्तिष्क कहाँ होता है? हमारे सर के अंदर होता है। समस्त ऐच्छिक क्रियाओं का निर्णय मस्तिष्क द्वारा लिया जाता है। सुगंध, श्रवण तथा रंगों का निर्णय भी मस्तिष्क में होता है। मस्तिष्क के कई भाग होते हैं। मानव मस्तिष्क को अन्य जंतुओं की तुलना में सबसे श्रेष्ठ कहा गया है क्योंकि इसमें सर्वाधिक तर्क शक्ति विकसित होती है। ये तो मस्तिष्क का कार्य है हमारे। देखिए अब जो मस्तिष्क है हमारा, थोड़ी और चीज़ें बता देते हैं हम। मस्तिष्क हमारा तीन भागों में बटा होता है, यानी ये कितने भागों में होता है? तीन भागों में बटा होता है। पहला होता है फोर ब्रेन या जिसको कहते हैं अग्र मस्तिष्क, यानी जो हमारा मत्था होता है वो अग्र मस्तिष्क में आता है। और मिड ब्रेन जो ऊपर का हिस्सा होता है वो हमारा मिड ब्रेन में आता है। और जो पीछे का हिस्सा होता है हमारा वो आता है पश्च मस्तिष्क में, यानी हिंड ब्रेन में। ठीक, अग्र मस्तिष्क क्या क्या करता है? जो हमारा मत्था होता है, अग्र मस्तिष्क होता है, उसमें उससे क्या क्या कार्य होता है? उसमें इमोशन का कार्य होता है, तर्क शक्ति का कार्य होता है, दर्द महसूस होता है, सूचनाओं सूचनाओं का आदान प्रदान होता है। ठीक, ये सारी चीज़ें होती हैं। जो मिड ब्रेन होता है, मध्य मस्तिष्क होता है, उसका कार्य क्या होता है? देखने और सुनने से संबंध रखने वाले जो भी कार्य होते हैं वो मध्य मस्तिष्क के द्वारा नियंत्रित होता है। और जो पीछे का ब्रेन होता है, पीछे का मस्तिष्क होता है, जिसको हिंड ब्रेन या पश्च मस्तिष्क मस्तिष्क कहते हैं हम, उसका काम होता है ऐच्छिक पेशियों का नियंत्रण, साथ में जो हमारा जो रीढ़ की हड्डी जो जुड़ी होती है वो किससे जुड़ी होती है? जो हमारे पीछे का मस्तिष्क होता है, हिंड ब्रेन, उसी से हमारी रीढ़ की हड्डी भी जुड़ी होती है। और जो श्वसन क्रिया हो होती है वो भी पश्च मस्तिष्क से ही नियंत्रित होती है। तो ये हो गया हमारा मस्तिष्क। अब आते हैं रीढ़ रज्जु पे।
मानव मस्तिष्क का पीछे का भाग बेलनाकार खोखली रचना में परिवर्तित हो जाता है। इसे रीढ़ रज्जु कहते हैं। रीढ़ रज्जु शरीर के मध्य में रीढ़ की हड्डी के अंदर सुरक्षित रहती है। रीढ़ की हड्डी जिसे बैकबोन भी कहते हैं, बैकबोन जो हमारे पीठ में पीछे की तरफ बीच में होता है, ठीक, उसी के अंदर जो रीढ़ रज्जु होते हैं उसी के मध्य में सुरक्षित रहते हैं। रीढ़ रज्जु से दोनों ओर अनेक तंत्रिकाएं निकलती हैं जिनसे समस्त अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण किया जाता है। ठीक, तो रीढ़ रज्जु जो अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं उन सब का नियंत्रण यहाँ से किया जाता है। अब आते हैं तंत्रिकाएं पे। मनुष्य के शरीर में तंत्रिकाओं का जाल बिछा है। ठीक, न्यूरॉन्स का हमारे शरीर में न्यूरॉन्स ही न्यूरॉन्स हैं, ऊपर से लेके नीचे तक हर जगह। ठीक, दिमाग से लेके रीढ़ की हड्डी वड्डी सब हर जगह तंत्रिकाएं ही हैं। यही कारण है कि शरीर के किसी भी भाग में कोई उद्दीपन ग्रहण होने पर हमें तुरंत अनुभव हो जाता है। जैसे जैसे हमें कोई हल्का सा स्पर्श भी करता है तो हमारे शरीर को पता चल जाता है। ठीक, या कोई भी हमको कहीं सुगंध कहीं से आ रही है, कोई महक आ रही है, तो उस सुगंध हमको हमारे मस्तिष्क को पता चल जाता है कि वो अच्छी सुगंध है या बुरी सुगंध है। ठीक, ये सारी चीज़ें हमको पता चल जाती हैं। ये सब न्यूरॉन्स के कारण होता है। मनुष्य के शरीर में दो प्रकार की तंत्रिकाएं पाई जाती हैं। पहला कपाल तंत्रिकाएं, दूसरा रीढ़ तंत्रिकाएं। देखते हैं आप कपाल तंत्रिकाएं। ये ज्ञानेंद्रियों से उद्दीपन को ग्रहण करती हैं और मस्तिष्क तक सूचना पहुंचाती हैं, जैसे सूंघने, सुनने, सूंघने, छूने, स्वाद जानने की सूचना आदि। तो ये होता है हमारा कपाल तंत्रिका के द्वारा। ठीक, रीढ़ तंत्रिकाएं ये शरीर की समस्त अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करती हैं। ये रीढ़ रज्जु से निकलती हैं। इन तंत्रिकाओं का जाल आंतरिक अंग तथा त्वचा में फैला रहता है। सूक्ष्म जंतुओं में जैसे अमीबा तथा स्पंजों के शरीर में कोई तंत्रिका तंत्र नहीं होता, परंतु समस्त शरीर द्वारा संवेदना ग्रहण की जाती है। हाइड्रा, एस्केरिस, केचुआ आदि जंतुओं में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है, परंतु समस्त कशेरुकी प्राणियों में या पशु समस्त कशेरुकी प्राणियों की भांति तंत्रिका तंत्र पूर्ण विकसित नहीं होता। यानी जो जिन जंतुओं में, जिन प्राणियों में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है उनमें तंत्रिका तंत्र पूर्ण रूप से विकसित होते हैं। जिन जंतुओं में रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती उनमें तंत्रिका तंत्र पूर्ण रूप से विकसित नहीं होते। सामान्यतः अब आते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि पे। देखिए दो तरह की ग्रंथि होती है, अंतःस्रावी ग्रंथि और बाह्यस्रावी ग्रंथि। अंतःस्रावी ग्रंथि को इंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं और जो बाह्यस्रावी ग्रंथि होती है उसको एक्सोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। अब आप देखिए अंतःस्रावी ग्रंथि जंतुओं में तंत्रिका तंत्रिकीय समन्वयन के अतिरिक्त रासायनिक पदार्थों द्वारा भी नियंत्रण किया जाता है। ये रासायनिक पदार्थ हार्मोन्स कहलाते हैं। शरीर में कुछ विशेष प्रकार की ग्रंथियां होती हैं जो हार्मोन्स का स्राव करती हैं। इन्हें अंतःस्रावी ग्रंथि या इंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। हार्मोन्स रक्त द्वारा पूरे शरीर में संचारित की जा, संचारित की जाते हैं या हो जाते हैं। हार्मोन्स रासायनिक संदेश वाहक की तरह विभिन्न अंगों की कोशिकाओं तक पहुंचते हैं और अनेक प्रक्रियाओं, अनेक क्रियाओं को प्रेरित करते हैं। जैसे अधिवृक्क ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन, इसको कहते हैं क्या, एड्रेनल की मात्रा जब बढ़ जाती है तब आप क्रोधित अथवा उत्तेजित होते हैं। ठीक, यानी जब एड्रेनल की मात्रा अधिक हो जाती है तो क्या होता है, उत्तेजना बढ़ती है। ठीक, क्रोध आता है हमको, गुस्सा बहुत अधिक आने लगता है जैसे ही एड्रेनल की मात्रा बढ़ जाती है। फिर और शरीर और शरीर को पुनः सामान्य स्थिति में लाने का कार्य अन्य विशिष्ट हार्मोन नॉर एड्रेनल करता है। यानी एड्रेनल की मात्रा जब बढ़ जाती है तो गुस्सा आता है, आदमी उत्तेजित हो जाता है, उसको फिर से सामान्य स्थिति में लाने का कार्य नॉर एड्रेनल नामक हार्मोन करता है, जिससे गुस्सा शांत होता है फिर या उत्तेजना कम होती है। इस प्रकार शरीर में थायराइड, पैराथायराइड, पैनक्रियाज, पीयूष ग्रंथि तथा जननांग आदि अंतःस्रावी ग्रंथि पाई जाती है, जिनसे निकलने वाले प्रमुख हार्मोन्स तथा उनके कार्य निम्नलिखित हैं। अब देखिए यहाँ नीचे दिया गया है, देखिए इस जगह पे, ये जो ऊपर है इस जगह पे जो ग्लैंड पाया जाता है वो होता है पिट्यूटरी ग्लैंड, यानी पीयूष ग्रंथि जिसे कहते हैं। गले के पास जो गला होता है हमारा, वहाँ पे हमको मिलता है थायराइड ग्लैंड। ठीक, और ये होता है यहाँ पे अग्नाशय, और यहाँ पे आपका आ जाता है, इसको बोलते हैं अंडाशय, यहाँ पे होता है वृषण, और अब देखते हैं यहाँ पे एड्रेनल, एड्रेनल ग्रंथि जो होती है वो यहाँ पे होती है, ये इसी के ऊपर होती है, ये एड्रेनल ग्रंथि हो गई हमारी, ठीक। चलिए अब देखिए जो तालिका दी है इसमें हम जानते हैं कौन सा ग्रंथ क्या कार्य करता है। देखिए पीयूष ग्रंथि, इसको कहते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड। इस स्रावित होने वाले हार्मोन का नाम क्या होता है? इसका नाम होता है वृद्धि हार्मोन। कार्य क्या होता है देखते हैं, शरीर की वृद्धि करता है, इसकी कमी से बच्चों की वृद्धि रुक जाती है। थायराइड ग्लैंड थायराक्सिन हार्मोन निकालता है, शरीर की उपापचयी क्रियाओं को नियंत्रित करता है, इसकी कमी से घेंघा रोग हो जाता है। पैराथायराइड पैराथार्मोन हार्मोन्स निकालता है, रक्त में कैल्शियम तथा फास्फोरस की मात्रा का नियंत्रण करता है ये। अधिवृक्क ग्रंथि या एड्रेनल ग्रंथि जिसको बोलते हैं, एड्रीनेलिन नामक हार्मोन का स्रावण करता है, स्रावित करता है ये। इससे क्या होता है, क्रोध, चिंता एवं उत्तेजना की अवस्था में तनाव के संयोजन का कार्य करता है। अग्नाशय ग्रंथि या पैनक्रियाज जिसे कहते हैं, इसका कार्य होता है इंसुलिन, इंसुलिन का स्रावित करना, निकालना। कार्य देखिए, रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है, इसकी कमी से मधुमेह रोग हो जाता है। यानी अगर जैसे हम सुनते हैं ना किसी को डायबिटीज़ हो गया है, तो इसका मतलब कि उसके अंदर इंसुलिन बनने की मात्रा जो है वो कम हो गई है, इसीलिए उसको डायबिटीज़ हो गया या डायबिटीज़ को ही मधुमेह कहते हैं, ठीक। यानी अगर अग्नाशय ग्रंथि या पैनक्रियाज ग्लैंड जो है वो अच्छे से काम करे तो इंसान को डायबिटीज़ नहीं होगा, यानी इंसुलिन ही डायबिटीज़ की दवा है। लेकिन शरीर अगर उसको बनाता है तब तो शरीर कंट्रोल कर लेगा, उसको मधुमेह नहीं होगा। लेकिन अगर शरीर में पैनक्रियाज हमारी ज़रूरत भर का इंसुलिन नहीं बना पा रहा है तो उस इंसान को डायबिटीज़ या मधुमेह हो जाएगा। अब आते हैं देखिए वृषण या नर में होता है, ठीक। इस कौन सा हार्मोन निकालता है ये? टेस्टोस्टेरोन। नर जननांगों के विकास को प्रेरित करता है, शुक्राणुओं के निर्माण को नियंत्रित करता है। अंडाशय ये किसमें होता है? फीमेल्स में होता है, ठीक, महिलाओं में, फीमेल्स में।
कौन सा हार्मोन निकालता है? एस्ट्रोजन। मादा जननांग के विकास को प्रेरित करता है, अंडाणुओं के निर्माण को नियंत्रित करता है। ठीक, देखिए पुरुषों में जो हार्मोन्स होते हैं वृषण के द्वारा निकाले या टेस्टी टेस्टिस के द्वारा निकाले जाते हैं, वो होते हैं टेस्टोस्टेरोन। अगर जितनी अच्छी मात्रा टेस्टि टेस्टोस्टेरोन की पुरुषों में होगी, उनका शरीर उतना अच्छा होगा। सेम चीज़ फीमेल्स के साथ भी है, मादा के साथ। उसमें क्या होता है, उनके लिए एस्ट्रोजन की मात्रा उनके शरीर में जितनी अच्छी होगी, एस्ट्रोजन हार्मोन्स की, उनका शरीर उतना अच्छा होगा। चलिए अब आते हैं पौधों में सम, समन्वयन की। देखिए पौधों में तंत्रिका तंत्र नहीं होता, परंतु पर्यावरण में हो रहे परिवर्तन के साथ अपने व्यवहार को पौधे हार्मोन द्वारा समन्वयित करते हैं। हार्मोन समन्वयन के साथ साथ पौधों में वृद्धि, प्रकाश एवं जल के प्रति उद्दीपन आदि क्रियाओं का भी नियंत्रण करते हैं। तो पौधों में क्या हो, सारा पौधे में तंत्रिका तंत्र नहीं पाई जाती। ठीक, कोई पूछता है कि पौधों में तंत्रिका तंत्र होती है या नहीं, तो आप कहेंगे पौधों में तंत्रिका तंत्र नहीं होती। इसमें सब कुछ जो नियंत्रित होता है वो हार्मोन्स के द्वारा नियंत्रित होता है। देखिए चना मटर के खेतों में पौधों की प्रारंभिक अवस्था में किसान उन्हें ऊपर से खोट लेते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? दरअसल पौधे को खोट लेने से पौधे पौधों में जगह जगह और अधिक शाखाएं निकलने लगती हैं। ऐसा पौधों में उपस्थित पादप हार्मोन ऑक्सीन के कारण होता है। देखिए आपने देखा होगा कि अगर हम पौधे को, पौधा बढ़ रहा है और पौधे को खोट दें या ऊपर से तोड़ दें तो क्या होगा, जिसको कहना है छिनगाना, कहते हैं ना पौधे को छिनगा दो, ऐसे कहते हैं ना। तो जब ऊपर से काट देते हैं तो उसके बगल से कई सारी शाखाएं निकल जाती हैं। ठीक, तो ये क्यों होता है? पौधों में एक हार्मोन पाया जाता है ऑक्सीन नाम का, उसके कारण होता है। अब देखिए पौधों में पाए जाने वाले हार्मोन्स, ऑक्सीन हार्मोन पाया जाता है, जिब्रेलिन हार्मोन पाया जाता है, साइटोकाइनिन पाया जाता है, एब्सिसिक अम्ल पाया जाता है और एथिलीन, ये सारे क्या हैं, हार्मोन पौधों में पाए जाते हैं। ये देखिए तालिका दी है और इनका कार्य दिया है, ये भी देखते हैं हम। देखिए ऑक्सीन क्या करता है, यह पौधों या कोशिकाओं में दीर्घकरण करता है, या कोशिकाओं में दीर्घकरण मतलब कोशिकाओं को बढ़ाता है। इसके प्रभाव से तने के पार्ट्स में शाखाएं नहीं निकलती हैं। ठीक, जिबरेलिन, इसके प्रभाव से तने के पर्व लम, लंबे होते हैं। ये अंगूरों का आकार तथा इनके गुच्छों की लंबाई बढ़ाने में सहायक होते हैं। साइटोकाइनिन, यह कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है, यानी ये कोशिका को अलग-अलग करता है। ठीक। एब्सिस, एब्सिसिक अम्ल, यह रंध्रों को बंद करके वाष्पोत्सर्जन को संचालित करने में मदद करता है। यह पत्तियों के झड़ने में भी सहायक होता है। ठीक, तो ये क्या करता है, वाष्पोत्सर्जन को संचालित करने में मदद करता है और साथ-साथ पत्तियों के झड़ने में भी सहायक होता है। एथिलीन, यह कच्चे फलों जैसे केला, आम, संतरा आदि को शीघ्र पकने में सहायता करता है। यानी अब कोई पूछता है अगर कि जो फल पौधों में पकते हैं, केला, आम, संतरा आदि ऐसे फल, तो किस हार्मोन के कारण होता है, तो आप बता देंगे कौन सा हार्मोन, एथिलीन हार्मोन के कारण होता है। तो ये हो गए कुछ पादप के हार्मोन यानी पौधों के हार्मोन। अब देखते हैं इस पाठ में हमने क्या-क्या सीखा। देखिए, पहले कोशिका जीवन की रचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है। अधिकांश कोशिकाएं सूक्ष्म होती हैं, जबकि कुछ कोशिका बड़ी होती है, जैसे मुर्गी का अंडा आदि। ठीक, देखिए सूक्ष्म कोशिकाएं होती हैं जैसे अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, लेकिन जो मुर्गी का अंडा होता है वो भी एक कोशिका है, लेकिन वो अमीबा पैरामीशियम से बड़ा होता है। और सबसे बड़ा कोशिका कौन सा होता है, शुतुरमुर्ग का अंडा। ठीक, कोशिकाओं का अध्ययन सूक्ष्मदर्शी यंत्र से किया जाता है। कोशिका में कई प्रकार के कोशिकांग पाए जाते हैं। जैसे कोशिका होती है तो उसके अंदर बहुत सारे, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, जीव द्रव हो गया या कोशिका द्रव जिसे कहते हैं, ठीक, ये सारी चीज़ें जो पाई जाती हैं उसी को कहते हैं कोशिकांग। यानी कोशिका में पाए जाने वाले जो चीज़ें हैं उनको हम कोशिका, कोशिकांग कहते हैं, यानी कोशिका के अंग, जिनके विशेष कार्य निर्धारित होते हैं। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य ऊर्जा का निर्माण तथा संग्रह करना है। पादप कोशिका कोशिका भित्ति से ढकी होती है तथा इनमें हरित लवक नामक विशिष्ट कोशिकांग पाया जाता है जो प्रकाश संश्लेषण में सहायक होता है। तो जो पादप कोशिका होती है वो कोशिका भित्ति से ढकी होती है। कोशिका भित्ति मतलब एक बहुत दृढ़ चीज़ होती है जिससे वो कोशिका ढकी हुई होती है ताकि अंदर की चीज़ों को नुकसान ना हो। उसी के अंदर पाया जाता है हमारा हरित लवक। हरित लवक मतलब क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल का काम होता है प्रकाश संश्लेषण की सहायता से भोजन बनाना पौधों के लिए।
फिर आते हैं अगले पे, समान रचना व उत्पत्ति वाली कोशिकाओं का समूह जिनके द्वारा विशिष्ट कार्य होते हैं ऊतक कहलाता है। देखिए कई सारी समान कोशिकाएं आपस में मिलके जो एक निश्चित या एक अलग सा कार्य करती हैं उनको क्या कहते हैं, ऊतक। ठीक, फिर आगे देखते हैं, पौधों में ऊतक के दो पौधों में ऊतक ऊतकों को दो समूह में बांटा जा सकता है, पहला प्रविभाजी और दूसरा अस्थायी ऊतक। जंतुओं में ऊतक कई प्रकार के होते हैं, एपिथेलियम ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशी ऊतक, तंत्रिका ऊतक। जंतुओं में समन्वयन स्थापित करने का कार्य दो तंत्रों द्वारा होता है, तंत्रिका तंत्र और अंतःस्रावी तंत्र द्वारा। पौधों में तंत्रिका तंत्र नहीं होता, परंतु पर्यावरण में हो रहे परिवर्तन के साथ अपने व्यवहार को पौधे हार्मोन्स द्वारा समन्वयित करते हैं। पौधों में ऑक्सीन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, एब्सिसिक अम्ल तथा एथिलीन आदि हार्मोन हार्मोन बनते हैं या पाए जाते हैं। देखिए ये पार्ट एक्सप्लेन हो गया आप लोग का। अब आ गया है अभ्यास प्रश्न। अभ्यास प्रश्न आप लोग इस पाठ को पढ़ेंगे, देखेंगे, वीडियो जब देखेंगे आप लोग तो आप लोग को समझ में आएगा। पाठ आसान है, कठिन नहीं है। अब पाठ को पढ़ने के बाद आप लोग इसके जो अभ्यास प्रश्न हैं ये हल करेंगे। आराम से हल करिएगा, आसानी से हल हो जाएंगे, बिल्कुल कठिन नहीं है। ये सारे अभ्यास प्रश्न आप लोग हल करिएगा और कोशिश करिएगा कि इसका नोट्स ज़रूर बनाएं ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए और आसानी से याद भी हो जाए। तो ये अभ्यास प्रश्न आप लोग हल कर लेंगे और आप लोग ये पाठ याद भी कर लेंगे। अगर समझ में नहीं आता तो वीडियो को एक बार दोबारा देख लेंगे तो आसानी से सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। और अगर फिर भी नहीं आता तो कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो ये पाठ आप लोग का समाप्त हो गया। अब अगला पाठ अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।